नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। किसानों के नाम पर राजनीति करने वाले बीकेयू के नेता Rakesh Tikait ने फिर एक बार MSP की गारंटी को लेकर केंद्र सरकार पर साधा निशाना। तो देश की जनता ने Rakesh Tikait से ली है कुछ इस तरीके से चुटकियां। आपको बता दूं कि Rakesh Tikait ने केंद्र सरकार के ऊपर निशाना साधते हुए एक ट्वीट किया MSP की गारंटी को लेकर, क्योंकि अभी केंद्र सरकार की तरफ से 17 फसलों के ऊपर MSP के दाम को बढ़ाया गया है, जिस पर फिर एक बार Rakesh Tikait राजनीति करते हुए नजर आ रहे हैं। और Rakesh Tikait ने अपने ट्विटर पर लिखा है कि खरीफ की फसलों के MSP में मामूली वृद्धि किसानों के लिए धोखा है, धान के लिए मात्र 100 रुपए की वृद्धि मजाक है, तिलहन का किसान भी हताश है। बीकेयू की पहले से मांग है कि C2+50 के फॉर्मूले से MSP गारंटी कानून नहीं बनेगा और तब तक किसान तंगहाल ही रहेगा। ये ट्वीट किया गया है Rakesh Tikait की तरफ से और कहा गया है कि जो वृद्धि अभी केंद्र सरकार की तरफ से की गई है खरीफ से लेकर रबी फसलों को लेकर, वो एक किसान के साथ मजाक किया गया है। और इसी के साथ जो किसान अभी जो केंद्र सरकार की तरफ से धान पर 100 रुपए की MSP को बढ़ाया गया है, उस पर भी Rakesh Tikait ने राजनीति करने की कोशिश फिर एक बार की है। और Rakesh Tikait ने कहा है कि धान पे अगर 100 रुपए MSP बढ़ाई गई है केंद्र सरकार की तरफ से, तो ये सिर्फ एक मजाक है। और इसी को लेकर ये ट्वीट किया गया है, यानी कि राजनीति फिर एक बार कर रहे हैं Rakesh Tikait. तो वही जो देश की जनता है वो भी कहां पीछे रहने वाली है, जो अभी तक Rakesh Tikait को जवाब देती आई है, चाहे फिर Rakesh Tikait का कोई भी घोटाला हो या Rakesh Tikait का आंदोलन या Rakesh Tikait जिस तरीके की बयानबाजी करते हैं, उन सभी चीजों पर हमारे देश की जनता जो है वो हर एक नेता या फिर किसान नेता हर किसी को जवाब देती है। तो इसी के नीचे Rakesh Tikait से तमाम यूजर्स जो है वो Rakesh Tikait से कुछ इस तरीके से चुटकी ले रहे हैं, मजे ले रहे हैं और इस तरीके की बातें कर रहे हैं। आपको बता दूं कि प्रमोद कुमार यूजर नाम के एक ट्विटर हैंडलर से कमेंट किया गया है कि ट्रैक्टर लेकर लखनऊ कब आ रहे हो, Yogi बाबा बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं, जल्दी जल्दी करो भाई। रजनीश नाम के ट्विटर हैंडलर से लिखा गया है कि अपना ढोंग बाला कम कर दो, 2024 में BJP की सरकार बनने के लिए इसी तरह की हरकतें कर रहे हो, किसानों को भी बर्बाद किया लेकिन उसमें किसान खुद ही जिम्मेदार है। निशिकांत के नाम के एक यूजर ने सवाल किया कि आंदोलन कब करिएगा राकेश जी।
तो वहीं आपको बता दूं कि भावेश प्रजापति नाम के एक यूजर ने कहा है कि काम धंधा करना शुरू कर दो, कुछ नहीं फालतू की पंचायत करते रहते हो, किसानों को भड़काने से अब आपकी राजनीति नहीं चलने वाली है। मोहित गहलोत के नाम के एक यूजर ने लिखा है कि टिकैत जी अब आप आंदोलन करना शुरू कर दो, ये सरकार आपको बहुत ज्यादा हल्के में ले रही है। सुनील नाम के यूजर ने कमेंट में लिखा है कि जरा आंदोलन करने यूपी तो चले आओ, बाबा जी ठीक कर देंगे। सुरेश नाम के एक यूजर ने कमेंट किया कि मेरी राय है कि दिल्ली में तो बहुत धरना कर लिया, अब जरा लखनऊ में भी एक बार धरना कीजिए। आपको बता दें कि जिस तरीके से ज़्यादातर यूजर्स हैं जो Rakesh Tikait से इस तरीके की बातें कर रहे हैं, अपने कमेंट को शेयर कर रहे हैं, और ज़्यादातर लोगों ने यही कहा है कि Rakesh Tikait किसानों के नाम पर राजनीति करना बंद कर दो। और साथ में ये भी कहा गया है कि अगर आंदोलन करना ही है MSP की गारंटी को लेकर तो ट्विटर नहीं बल्कि उत्तर प्रदेश में आकर आंदोलन करो। ये बार बार पर जो योगी सरकार और उत्तर प्रदेश का नाम जो कुछ यूजर्स की तरफ से लिया गया है Rakesh Tikait को लेकर, इसके पीछे के मायने ये भी है कि Rakesh Tikait खुद उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर के सिसोली गांव से आते हैं। और बात अगर उत्तर प्रदेश की की जाए तो जिस तरीके की चीजें Rakesh Tikait के इस आंदोलन में दिल्ली में देखने के लिए मिली कि एक दलित के हाथ पांव काट दिए जाते हैं, एक वेस्ट बंगाल से आई महिला का रेप कर दिया जाता है और कई शराबी शराब पीकर इस आंदोलन में बैठे हुए आने जाने वाली लड़की और महिलाओं को छेड़ते हैं। अगर इसी तरीके का आंदोलन Rakesh Tikait उत्तर प्रदेश में करने की कोशिश भी करते हैं तो क्या हाल होगा वो तो सब अच्छी तरीके से जानते हैं, क्योंकि उत्तर प्रदेश का जो प्रशासन है वो इस तरीके की इजाजत नहीं देता कि कोई इस तरीके की हरकतें उत्तर प्रदेश में करे। इससे पहले Rakesh Tikait की तरफ से इसी कृषि कानून के चलते, जिस पर Rakesh Tikait ने तमाम राजनीति भी की और तमाम राजनीतिक पार्टियों से फंडिंग भी Rakesh Tikait के लिए आई, ये तमाम चीजें जो हैं वो सोशल मीडिया पर ही लोगों ने Rakesh Tikait को लेकर कही। और अब अगर हम देखें कि किस तरीके से उत्तर प्रदेश का नाम लिया जा रहा है तो आपको बता दूं कि 2020 के 27 नवंबर से शुरू हुआ आंदोलन जो कि 2021 के नवंबर तक ही चला, और इसमें अब Rakesh Tikait को लेकर ये भी चीजें सामने आई कि किस तरीके से उत्तर प्रदेश चुनाव से पहले Rakesh Tikait ने कहा था कि हम लखनऊ को भी दिल्ली की तरह बना देंगे। उस समय पर भी एक CM Yogi adityanath ने एक इंटरव्यू के दौरान कहा था कि हम किसी को आने के लिए मना नहीं कर रहे हैं, अगर वो किसान बनकर आएंगे तो हम उनका स्वागत करते हैं, अगर वो राजनेता कर बनकर आएंगे तो फिर देखी जाएगी। यानी कि जिस तरीके से उत्तर प्रदेश का प्रशासन है कि किसी को भी आंदोलन और माहौल खराब करने की इजाजत नहीं है, और अगर Rakesh Tikait उत्तर प्रदेश जाकर इस तरीके के आंदोलन करने का प्रयास करते हैं या फिर रोडों को जाम करने का प्रयास करते हैं तो उत्तर प्रदेश की जो व्यवस्था है और उत्तर प्रदेश की पुलिस की जो मालिश है शायद उस वो ना पड़ जाए Rakesh Tikait के पल्ले। तो इसीलिए जो सारे कमेंट्स हैं, टिप्पणियां की जा रही हैं Rakesh Tikait को लेकर, इसके मायने यही निकल रहे हैं।
बात अगर उत्तर प्रदेश के प्रशासन की भी करें तो आपको बता दें कि इससे पहले भी जब सीए के दौरान भी कई लोगों ने उत्तर प्रदेश में उपद्रव मचाने की कोशिश की और उस समय पर भी प्रशासन की तरफ से उन लोगों को वहां से हटा दिया गया था और किस तरीके से कार्रवाई की गई थी, आज वो चीज़ें Rakesh Tikait खुद भी जानते हैं, क्योंकि Rakesh Tikait खुद भी उत्तर प्रदेश से आते हैं और वो Yogi सरकार की नीतियों से भली भांति परिचित हैं और शायद इसीलिए वो रिस्क नहीं लेंगे उत्तर प्रदेश में आंदोलन करने का। अगर आज MSP को लेकर लगातार राजनीति करने की कोशिश कर भी रहे हैं बीकेयू नेता Rakesh Tikait, तो जिस तरीके से लोगों के कमेंट आ रहे हैं, लोग अपनी राय रख रहे हैं Rakesh Tikait के इस ट्वीट को लेकर, तो लगता नहीं है कि इस बार Rakesh Tikait के आंदोलन में ज्यादा लोग जमा होने वाले हैं, क्योंकि जहां एक तरफ आधे से ज्यादा लोगों का कहना है कि अब किसानों के नाम पर राजनीति बंद कर दें Rakesh Tikait, तो वहीं दूसरों के लोगों की तरफ से ये भी राय सामने आई है कि किस तरीके से Rakesh Tikait सिर्फ एक बिचौलियों का साथ देने वाले नेता हैं और इसीलिए Rakesh Tikait ने पहले 3 कृषि कानूनों की तारीफ की और कहा कि मेरे जो पिता यानी कि महेंद्र सिंह टिकैत ने किस तरीके से इन कानूनों का इंतजार किया और आज अगर केंद्र सरकार की तरफ से इन कानूनों को लाया गया है तो मैं केंद्र सरकार का धन्यवाद करता हूं। और ये जो बयान है ये Rakesh Tikait ने 2020 के अगस्त के महीने में दिया था और जैसे ही राजनीति चलती रही, केंद्र सरकार की तरफ से इन कानूनों को लाया गया और इन्हें लागू करने की बात की जाने लगी, तो किस तरीके के नवंबर के महीने से Rakesh Tikait ने कहा कि ये जो 3 कानून है वो किसानों की जमीनों को बेच देंगे, केंद्र सरकार जो है वो किसानों की जमीनों को हड़पना चाहती है और इसीलिए ये 3 कृषि कानून लाए हैं। इससे जो छोटा किसान है इसके लिए फायदा नहीं पहुंचेगा, बिचौलियों को फायदा कराना चाहती है Modi सरकार। तमाम इस तरीके की बातें कहकर इन किसान नेताओं की तरफ से, Rakesh Tikait की तरफ से तमाम उन छोटे नेताओं को भड़काया गया, जिसके चलते दिल्ली के बॉर्डरों पर ये तमाम महीनों तक बैठे रहे। पर जैसे ही 9 नवंबर 2021 को केंद्र सरकार की तरफ से इस कानून को वापस ले लिया गया, कृषि कानून को वापस ले लिया गया, तो किस तरीके से Rakesh Tikait से उस चेहरे से नकाब उठ गया जिस पर Rakesh Tikait लगातार राजनीति कर रहे थे और Rakesh Tikait को छोड़कर सभी किसान पहुंच चुके थे अपने घर। जैसे ही केंद्र सरकार की तरफ से ये फैसला लिया गया था। आपको बता दूं कि जिन कृषि कानूनों को लेकर Rakesh Tikait की तरफ से राजनीति की गई, उसको लेकर एक सुप्रीम कोर्ट की एसआईटी की रिपोर्ट भी सामने आई थी, जिसमें 80% से ज्यादा ऐसे किसान संगठन थे जो कि केंद्र सरकार के द्वारा लाए गए कानूनों से काफी ज्यादा खुश थे और उनका कहना था कि ये जो कानून Modi सरकार की तरफ से लाए गए हैं इससे काफी ज्यादा फायदा होगा ग्रामीण और छोटे किसान को, जिसको अभी भी मजदूर बनाकर बड़े किसान जो हैं वो अपने खेतों में काम कराते हैं। यानी कि अगर कोई अच्छा स्टेप लिया गया था केंद्र सरकार की तरफ से, पर राजनीति के चलते किस तरीके से Rakesh Tikait ने उस कृषि कानून को लेकर आंदोलन किया और तमाम बातें कही गई कि केंद्र सरकार जो है वो किसानों से प्यार नहीं करती है, किसानों का ध्यान नहीं दे रही है, किसानों की जमीन को हड़पना चाहती है, प्राइवेट सेक्टर्स में ज्यादा इन्वेस्ट किया जा रहा है।
तमाम इस तरीके की चीजें इन्हीं किसान नेता और Rakesh Tikait की तरफ से की गई। देश की जो आज जनता है और जो हमारे देश का किसान है, आज शायद वो Rakesh Tikait के ऊपर भरोसा नहीं करता और जहां भी आज Rakesh Tikait जाते हैं वहीं पर Rakesh Tikait की कोई नहीं सुनता नजर आ रहा है। और इसी तरीके की वीडियो हमने सोशल मीडिया पर भी कई बार देखी है कि किस तरीके से Rakesh Tikait से ही नाराज हैं अब उनके गुट के लोग, और इसीलिए अब Rakesh Tikait का जो गुट है भारतीय किसान यूनियन, अब उसमें भी दो टुकड़े हो चुके हैं, दो फाक हो चुकी हैं। जहां एक तरफ है भारतीय किसान यूनियन तो वहीं दूसरी तरफ बन चुका है भारतीय किसान यूनियन अराजनैतिक। यानी कि जहां एक तरफ अपने ही संगठन में दो फांक हो चुकी है Rakesh Tikait की, तो वहीं अगर कहीं के भी देश के किसी भी राज्य में जाकर Rakesh Tikait अगर किसानों से बात करने की कोशिश करते हैं तो वहीं के किसान Rakesh Tikait के मुंह पर पोत देते हैं कालिक और माइक से कर देते हैं वार। ये तमाम चीजें दर्शाती हैं कि आज Rakesh Tikait के इन बातों में नहीं आने वाला है देश का किसान, जिनको Rakesh Tikait बार बार पर कहते थे कि हम तो देश के किसान हैं और किसानों का साथ दे रहे हैं, पर आज जनता जब सच्चाई जान चुकी है, देश का किसान जब सच्चाई जान चुका है, तो आज Rakesh Tikait के किसी भी बयान, किसी भी बात को ज्यादा तवज्जो देश की जनता और किसानों की तरफ से नहीं दी जा रही है, क्योंकि आज लोग जानते हैं कि किस तरीके से Rakesh Tikait ने राजनीतिक पार्टियों के संरक्षण में आकर ही ये इतना बड़ा आंदोलन किया और यही बड़ा कारण है कि आज उनके पास करोड़ों की संपत्ति है। और इसको Rakesh Tikait की संपत्ति को लेकर कई बार लोगों की और उनके गांव के लोगों की तरफ से भी सवाल उठ चुका है कि कैसे आखिरकार Rakesh Tikait के पास आई है इतनी ज्यादा संपत्ति। खैर, इस टॉपिक पर आपका क्या कहना है, आप हमें कमेंट करके जरूर बताइए। धन्यवाद।